काली चौदस की रात करें ये काम, दोस्तों हर समस्या का जड़ से होगा नाश। अगर ये उपाय करेंगे जो मैं आप लोगों से शेयर करूंगी और मैं पूजा विधि भी बताऊंगी, समय भी बताऊंगी काली चौदस का। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को काली चौदस का पर्व मनाया जाता है। इस साल काली चौदस का पर्व 11 नवंबर को मनाया जाएगा। काली चौदस पर मध्य रात्रि में काली माँ की पूजा करने से भक्त को शारीरिक और मानसिक दुखों से छुटकारा मिलता है। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। दोस्तों, आप सभी को दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। माता लक्ष्मी आप पर कृपा बरसाए, आपका घर धन धान्य से भर जाए, यही मेरी माँ लक्ष्मी से प्रार्थना है। दोस्तों, मैं वीणा गौतम, एस्ट्रोलॉजर, वास्तु कंसल्टेंट और रेकी मास्टर, आप सभी का मेरे चैनल veenajikiremedies में स्वागत है। अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलते रहे। मिलते हैं उन टोटकों की तरफ चलते हैं जो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ। कार्तिक मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को काली चौदस का पर्व मनाया जाता है। दिवाली से एक दिन पहले और नरक चतुर्थी के दिन काली चौदस पड़ती है। इस दिन चौदस की छोटी दिवाली एक साथ मनाई जाती है। इस दिन महाकाली का पूजन किया जाता है। ये चौदस का दिन माँ काली को समर्पित है। बंगाल में मुख्य रूप से काली चौदस माँ काली के जन्म दिवस के रूप में मनाई जाती है। काली चौदस के दिन माता काली का विशेष रूप से पूजा किया जाता है। कई जगहों पर काली चौदस का रूप चौदस और नरक चतुर्थी भी कहा जाता है। धार्मिक मान्यता है कि इस दिन श्रद्धा पूर्वक पूजा करने और दीपक जलाने से जीवन की परेशानियों और बुरे कामों से छुटकारा मिलता है। काली चौदस के दिन घर की सभी जगहों पर यम के लिए दीपक जरूर जलाएं और यमराज के लिए दीपदान करने की भी मान्यता है। ये दिन भी सभी नकारात्मक ऊर्जाओं से छुटकारा पाने के लिए सबसे उत्तम माना जाता है। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जिस तरह दीपावली पर माँ लक्ष्मी की पूजा करने से घर में सुख शांति और सुख समृद्धि और शांति के प्रति प्राप्ति होती है, उसी प्रकार काली चौदस पर मध्य रात्रि में काली माँ की पूजा करने से भक्त को शारीरिक और मानसिक दुखों से छुटकारा मिलता है। साथ ही साथ मन में पॉजिटिव एनर्जी बनी रहती है। विरोधियों दुश्मनों से जीत हासिल करने के लिए भी इस दिन माँ काली की पूजा की जाती है। काली चौदस की रात तंत्र विद्या साधकों के लिए बेहद खास होती है। दोस्तों, शास्त्रों में बताया गया है कि काली चौदस के पर्व पर मध्य रात्रि में माँ काली की पूजा करने पर जीवन में सकारात्मकता आती है। हिंदू पंचांग के अनुसार इस का, साल काली चौदस का पर्व 11 नवंबर को मनाया जाएगा। कहा जाता है कि काली चौदस पर देवी पार्वती के माँ काली स्वरूप की उपासना करने से बुराइयों से सुरक्षा और शत्रुओं पर विजय प्राप्ति का आशीर्वाद मिलता है। काली चौदस को भूत चतुर्थी या रूप चतुर्थी के चतुर्दशी के नाम से भी जाना जाता है। माँ काली के भक्त इस दिन बीच रात में पूजा अर्चना करते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार इस साल काली चौदस की पूर्व पूजा का पूर्व मुहूर्त 11 नवंबर को दोपहर एक बज के सत्तावन मिनट पर शुरू होगा और अगले दिन 12 नवंबर की दोपहर दो बज के चवालीस मिनट पर समाप्त हो जाएगा। देवी काली की पूजा मध्य रात्रि में निशिताल काल मुहूर्त में की जाती है। काली चौदस महत्व देवी काली सभी देवियों में सबसे उग्र स्वभाव वाली मानी गई है। माँ काली ने संपूर्ण संसार की रक्षा कर अनेक दुखों का नाश किया था। ऐसा माना जाता है कि इस दिन माँ काली की पूरे अनुष्ठान से पूजा उपाय करने से व्यक्ति के लंबे समय से चली आ रही बीमारियाँ दूर हो जाती हैं और काले जादू के प्रभाव को भी नाश होता है। माँ काली की पूजा से राहु, शनि दोषों से भी मुक्ति मिलती है। मान्यता है कि काली चौदस की आधी रात में काली चालीसा पाठ करने से करियर, कारोबार की मुश्किलें दूर होती है। माँ काली की साधना तंत्र साधनाओं के लिए अधिक प्रभावशाली मानी जाती है। ये भी भक्त इस दिन माँ काली की उपासना करता है, उसे मानसिक और शारीरिक तनाव से मुक्ति मिलती है। काली चौदस की पूजा करने से पहले अभ्यंग स्नान करना आवश्यक होता है। धार्मिक मान्यता है कि अभ्यंग स्नान करने से व्यक्ति नरक से मुक्ति मिल जाती है। अभ्यंग स्नान के बाद शरीर पर परफ्यूम लगाएं और जीवन पूजा के लिए बैठ जाएं। एक चौकी पर कपड़ा बिछाकर माँ काली की मूर्ति की स्थापना करें और फिर पूजा करें। चौकी पर माँ काली की मूर्ति स्थापना करने के बाद वहाँ दीप जलाएं। दीप जलाने के बाद कुमकुम, हल्दी और नारियल देवी पर, काली देवी पर चढ़ाएं। दोस्तों, तंत्र विद्या को प्राप्त करने वालों के लिए ये रात बहुत खास होती है और वे रात भर सिद्धि प्राप्त करने की पूजा करते हैं। इस दिन का सीधा संबंध माँ काली से है और वे सर्वशक्तिशाली हैं। इस दिन को कैसे मनाते हैं और उसमें क्या उपाय करने चाहिए, वही मैं आप लोगों से शेयर करूंगी। काली चौदस के दिन कालिका की विशेष पूजा करने से लंबे समय से चली आ रही बीमारी से छुटकारा मिल सकता है। काले जादू के बुरे प्रभाव, बुरी आत्माओं से सुरक्षा पाना हो तो इस दिन आपको काली माँ की पूजा जरूर करनी चाहिए। इससे कर्ज से मुक्ति मिलती है। अपनी पूजा को सरसों के तेल में काली माँ की आरती करें, उनका स्तोत्र करें और उनकी चालीसा पढ़कर माँ काली के नाम का तब तक जाप करें जब तक वे कर सकते हैं। काली चौदस की पूजा करने से शनि का प्रकोप भी खत्म होता है। काली चौदस यानी नरक चतुर्थी की रात 11 काली हल्दी, 11 अभिमंत्रित गोमती चक्र, चांदी का सिक्का और 11 अभिमंत्रित धनदायक कौड़ियों को बांधकर 108 बार ओम श्री लक्ष्मी नारायण नमः का जाप करना चाहिए। इससे आपको कई तरह की परेशानी से मुक्ति मिल सकती है।
मिर्गी से पीड़ित व्यक्ति को आज रात में काली हल्दी का सेवन जरूर करना चाहिए। नरक चतुर्थी या काली चौदस की रात्रि को एक पीले कपड़े में हल्दी, ग्यारह गोमती चक्र, चांदी का सिक्का और ग्यारह कौड़ियाँ बांधकर एक सौ आठ बार श्री लक्ष्मी नारायण नमा मंत्र का जाप करें। इसके बाद सभी को धन के स्थान पर तिजोरी में रख दें। इसके आपके व्यवसाय में आ रही किसी प्रकार की बाधा दूर हो जाती है। निरंतर अस्वस्थ रहने पर आटे के दो पेड़े बनाकर उसमें गीली चने चीनी के दाल के साथ गुड़ व पीसी काली हल्दी की दबाकर खुद पर सात बार से उतारकर गाय को खिला दें। दोस्तों, ये वीडियो यहीं तक थी। मुझे उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर subscribe करें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन समय समय पर आपको मिलते रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.